चेतीज पूर एई रातो हैर रवे उदावने तरखर्मा थी तिस्तै सिर सिर चले को मन्द बता संगई वितु राजमा फक्रे का फूल हरुले मीठो सुगंध छरी रहे गई थी अनि उज्यालो पन बढ़े संगई सडक आपनो आपनो काम मा लागनो परने जीवन हरुल बिहानी को कर्म पूरा गर्ना सल्वलाय का भीडले रंगी चंगी भैसके को थियो घरई अगाडी लागने तरकारी बजार मा बिहानी को समय मा जोडी भैर तरकारी किन आउने र घर बाट देखीने कवसी हरुमा तातो तातो चिया संगई गफ मा मस्त देखीने जोडी हरुले हर घर को सोभा बढ़ाय को भैपनी उसलाई भने ती जोडी हरुका मिलन ले आफ़ें लाई गीजाई रहे को भान हुन्थियो न उसको जीवन मा न या बिहानी ले उल्लास्था पिन्थियो न फूल को सुगंधले मोहकता न समय ले हतार गराउं थियो न मोहार मा चमकता बिवहा पुर्व कल्पना गरेको जीवन साथी प्रबास्तवी चीवन मा कुनई रात आरामले निदाउन न दिने श्रीमान बीज तुलना गरी शुही समय मा बसन तको साथ पायर पालुआ पलाय संगई हरीयो बने को घर पछाडी को जंगल बाट कोई लिले कुहु कुहु र काफल पाक्यो भंदै शुरीहिलो सोर्मा आपनो परदियस्रिये को प्रेमिलाई बोलाय जस्ताई उपनी आपनो भाग्यमा परेको पत्वरस्त्र स्रीमान लाई फकायर आपनो सुमधूर भविश्य कोर्ण सकीने कुनई मंत्र को खोजिना थी हुनपनी विभाभई को दस बर्स सम्मा उसले कुनई दीन पनी अरो हरु को देखे बाहेक आपनो स्रीमान संग बसेर न मीठो गफ करना पाय की थी न संगय बजार गएर मन लागे का कुरा घुर की लगाउं दै र लाडे पर्टन दै किन्न न कुने दिन संगय बसेर खाना खाना पाय की थी न संगय माईत जाना सुने की थी त बस त मेरी स्रीमती हैनस मात्र मेरी आमा की बुहारी भन्ने भनाई देखे की थी त आधारात्मा बेहो सिपन्मा भित्र दै सानो सानो कुरालाई लेर यू खोजदै गरने जगडा त भोगे की थी त राद भरी को दाना देवहार सुनान संगय डुलने घुलने रसिने माहर न जाने कुरा त न उस सपनामा देखना सकती न विपनामा पाउना सकती मात्र कहले काही कलपना घरेर रमाउने गर्ती उती तमात्र सासु की संसकारी बुहरी संपन्न घर की मालिक में औनी बाबु को पवरक को संपन्न तासंगय चार छोरी पजी जन्ने को ले पुल्पु लिये रहुरके को दुखा रह अभाब न देखे को गलत संगत्र बाटो बनाउन दै जानी जानी गंतव्यहीन यात्रामा रमायर पुरुशार्थ गरे को संझने रह आपनी आमाले संपति को आडमा आपनो बिग्डी सगेको छोरालाई सुधारले की भन्ने आस्मा आपने साथी की छोरीलाई आपनो चलाखीले भित्याय की स्रीमतिले दिये को माया रसम्मालाई पाकंडी पन ठान्ने नामर्दपुरुश की स्रीमति नव मैना कोक माराखिरो जन्मदी हुरका एको घमंडगरने सास्वामाले आपनो छोराखो भविष्य बनावने चाहनाले आपने साथी की छोरी को भविष्य अंधकार पार दै छोराखो सत्वेबहार को भीक मागना उसका हरेक इथ्या रखुशी पुरागल दिये की धिन भने तुई जना सहयोगी हरो हरेक छेर्ड उसको अगी पछी लगाई दिये की धिन छोरा की आमा हुन पायेको मा गर्वगर्ने सासु आमाले आपने छोरा लाई मांचे बनावना और काकी छोरी संग गर्णू परेको याचना देखे रह कुने मेला निककई माय लागने गर्थ्यो भने कुने समय थाहा हुदा हुदे आपनो कुबाटो मां हिडे को छोरा को लागी आपने साथी की अबोत्र उमेर्ने नपुएकी छोरी का सपना हरुसंगा गर्वगर्वगर्वार समझे रा आमा को नाम मां असंख्य स्रद्दा बटुले की नारी सासु को नाता मां कती कुरा को पुष्टि गरांग थे। भलै उसको दिन्चर्या हेरेर लोबगर्णे रड़ागर्णे हरुको पनी कमी भने पटके थेना। तेस्तै बाबुको ब्यापार बिवसाय सम्हालेर बसेको जोई भनेर दंग परेका मैती पच्छ संग पनी उसले गर्ण सकने गुनासा ह करू के इथेनन। विवाहपुर्व सजाय का रमाईला छेन रस्चुनों नुरात को कल्पना सुहाग रात के दिन आधा रात मां बेहोसुदै। तीन जना को सहयोग मां आयेको उसको पती र उसले सुनायेको उसकी प्रेमिका को बर्णन औनी यो विवाहसं उसलाई कुनी सर कार नभेको कुराले चकनाचुर पारिशके को थियो। रपनी माया रबेवारले आफनों बनाउचु भनने जीनों आसालाई भने उसले मर्नदी की थीन। श्रीमान को माया बिना को श्रीमान को मर्भुमी सरह को घर सम्हालने जिम्मा बिनुपरने बाद्यता र प्रेम बिना को संबंध निर्वहा गरनुपर्दा को पिड़ा उसलाई जती सायत कसेलाई धाहा थेन। एउटी नारी आखिर पतिकई माया को आड मात उसको घर, बेवहार र नाता सम्हालन सक्छे। जुन कुने दीन न पाये पनी 24 खंटा को दीन कटाउनत गारोहुने मानविय मनले आखिर 10 वर्ष सम्हको समय बितित गरी सके को थियो। बाहिर वाट हेरदा चिटिक का देखिने फव्य महल भित्र, जगानीमा ससकार र विवहापची करत ब्यभूलेर, घर बिगने संगय, मायत बसे का दुई आमाजू हरू पनी थिये। घर चलाउने सासु आमालाई पनी सजिलोत कहा थियोर। घर रिजाउन नसकेर एक एक संतान सहित मायती बसन आये का दुई छोरी। ब्यापार बेवसाय नाफार घाटामा जेन तेन धान दै, घर श्रीमतीर आपना तीन छोरी। आमाको रहर समझेर वास्ता नगरने बेपर वाह छोरू। हर एक दिन मानसिक पीडा लुकाउँ दै, सारेलिक पीडा चुपाउन नसकी, अमीलो मन लियेर, भीत्र रबाईर गरने भुहारी, अनी सम्हालने नसकीने अथाह संपदी। श्रीमान को मृत्र संगई, खबनु परेको, असेह बेदनार उमेर बढ़ देगए संगई, लागेकार रोग, अनी कमजोरीमा पनी, घर धाने र बसनु परने, अबस्थाकी सासु आमाको दिन चर्या पनी सहस्भने थिये न। घर बेवार, छोरा बुहारी लाएजी मालगायर, तीफ्था ब्रतमा रमाउनों परने उनको समय, राद दिन माईती बसे का छोरी हरुको परिवार, र कूलकई कलंक बने को छोरा को परिवार को कुरार मिलाउं डईमा बेटी धुन्थियों। सासु आमा को दुख बुझे की भाय पनी, उसको खेर गय को उमेर, जवानी, रूप अनी मरे कार हर हरुको छेती पुर्ती कते बाट हुने आस थिये न उसलाई। आखिर मांचे लाई, आपने दुखत ठुलो हुन छानी, अर काकै लागी आपनो अन्मोल जीवन, दावमा पनी तकते दिन लगाउनुर। उन्हे दिन, केही नसोची घर छोडे र हिने दियू जस्तो पटक पटक लागे को भाय पनी, उन्हे पल, खुशी नदिये को श्रीमान ले, आमा कै चाहना भने र उसलाई, तीन मायालो छोरीहरू भने दी सके को थियो। तीनई का रेख देख मा, तीन कई मुहार भवी सहरे र, दिन कटाउनु सिवाय, केही उपाय नभए की उसलाई, अजई दीन भन्दापनी, रात कटाउना मुश्किल पर्थ्यो। धेरई मानी सरु को दीन भरी को काम को धकान मेटने, र काम को सिलसिलामा छुटे का प्रियजन हरुसमा भेटने, रात को सुमधूर समय, उसको लागी भने काल रात की जई बद्द थियो। सुर्य अस्तव है संगय, देखी ले अध्यारो पन्मा, उसको मुटु को धड़कन पनी, ती प्रगती मा धड़कन थियो। बाहिर का मांचे हरुले न देखे जए गर्द थे भने, बाहिर का मांचे हरुलाई सुनावनुको कुनई अर्थ थिये न। उमेर बर्ड़ गए संगय, देखी ने कमजोरी पन, दिन दिनैको चोट अने दुखे को मन ले। अब भने सहनुको सीमा नाही सके को संकेत दिन थाली सके को थियो। भने घर परिवार को बिवहार परिवर्तन हुने कुनई लच्छन देखे को थिये न। तेस्तई घर देखी निककई टाढ़ा रहे को माईती र माईती पच्छे संगय लुकाईये को पिडाले। विस्पोट पोहुने होकी भन्ने अवस्ता आई सके को भान भयपसी भने। उसको मन ले। जन्मने बित्तिकई बिते का आमा का संतान हरु पनित खुरके का हुँचन। फिरी आखिर छोरी की आमा ले। आपना छोरी हरु लाई सधैं। आफेले सिहार गरेर राखना पाईने पनित होई न। भन्ने सोचले। आपनो मन लाई दरो बनाऊदै लगी र संपन्न घरमा जन्मे का छोरी हरु लाई मात्र आमा को साथ को कमी हुने तो भन्ने भाब जागदित गर्दै। तहां जाने रख्ये गरने बारे केही न सोची। एक राथ निदाई सके का छोरी हरु को अनुहार धीत मरने गरी निहाली रगंत ब्यहीन यात्रामा निस्की। यो हाम्रई समास का दिदी भैने हरुले भोगे का देखे का रसुने का कथा हुन। आप biraz भोगे का जस्ते ही अबश्ता अरुलेपनी भोगे को सुन्डाक को रही भैपनी सान्त वना मिन्ने हुनाले। इर ऐस्ता कता हरू पपूले रलेकने रसुनावने गरी की चु। इर एस्ता अन्य कथा हरू सुनना का लागी मेरों चैनल लाइ सास्क्राइब गर दे, लाइक, कमेंट, शेर पनी गर दीन होना अनरोद गर देशू